वक्त बदल रहा है, बीदा वक्त कुछ और था, आज का वक्त कुछ और है हम लोगों ने पेरा चुपिंग की है, मांट ट्रेनरिंग की है, हम लोग शूटिंग करते है नमस्कार असमिदा के कौर्ण ने अंग में समीना अवसर्व का स्वागत करती हूँ अंतराश्टिस श्रम संगिस के मताबिख दुनिया का हर छठा बच्छा बाल मस्दूर है एक रिपोट्च के मताबिख पांच से सत्रह साल के उम्र के दक्रीबन 22 करोर बच्छे कामगार है जिसमें से लगभग 30 करोर बच्छे खतरनाक उद्योगों या जबतर हालात में काम कर रहे है इसमें से लगभग 12 करोड बच्चे अकेले एशिया और तुशानती एक देशों में हैं भारत की ही बात की जाए तो सरकारी आकड़ों के पुदाबिफ भारत में लगभग 10 करोड बच्चे बालश्रमिक है जब कि अगर गयर सक्कारी संस्थाओं के आकड़ों की बात की जाए तो उनके साथ से ये तादाद लगभग 6 करोड है बेशुमार गोशनाएं, कोशिशें और योजनाएं इस एक समस्या से निपटने में नाकाफी साबित हो रही है ऐसे में असमिता के माध्यम से एक अवलोकन और ऐसी शक्सियती जो डगातार इस दिश्णा में काम कर रही है हमारी खुशकिस्मती है कि वो आज हमारे बीच मौझूद है उन सबसे मैं आपका परेशे करा दूँ हमारे साथ जुड़े हैं सबसे पहले शशांग शेकर जी आप मेंबर डी सी पी सी आरे स्वागत है आपका शशांग जी असमिता कारिकरम में हमारे साथ है केलाश सत्यार्टी जी आप संस्थापक हैं बच्पन बचाओंवान बुलन से आपका तालोग है बच्चों के लिए बहुत काम करें बहुत सालों से खुशांदीद केलाश जी असमिता कारिकरम में माय साथ है मुहमद आफ्ताव आप एंजियो सेफ दे चिल्डर्टी जी आते हैं खुशांदीद आफ्ताव असमिता कारिकरम में और हमाय इसाथ है अरुना सिंग जी आप क्राइसनस्था से आते हैं एड़ोकीसी में आप डिल करते हैं बहुत बहुत स्वागत है असमेता कारिक्रalet रंम ने और हमाई साथ हैं अरुना सिंग जी आप वर्ष्ट पत्रकार हैं और काफी लिखती नहीं है इन मुद्दो पर आपको मैं खुशांदीर कह दी हूँ और हमाई साथ मीडिया सेक्सिस के स्टूमिंस जुड़े हैं मैं आप सब का भी स्वागत करती हूं असमता कारिकरूम में इसे पहले के हम अपने इस कारिकरूम को आगे बढ़ाएं आए हमने तो डालते हैं अपनी इस खास रिपोर्ट पर आजादी के बाद से ही बाल शोशन रुपने की कई बात पहल हुई है सम्विधान के अनुछेद 24 में यह प्रावधान है कि 14 साल से कम उम्र के किसी बच्चे को खतरनाक उद्यम या अन्य जोखिम के काम पर नहीं लगाया जा सकता राजे और केंद्री सरकारों के इस तर पर अब तक कई ऐसे खानून भी बनाए गए हैं ऐसे खानूनों में 1948 का फैक्टरीज खानून और 1986 का बाल श्रम ततिबंद और विनियमन खानून अहम है पहले एक्ट में 14 साल से कम उम्र के बच्चों को श्रमिक रखने पर पूरी तरह से पावंदी का जिक्र है इसमें 57 प्रक्रियाओं और 13 धंदों को बच्चों की सिहत के लिहाज से खतरनाक माना गया है इसके अलावा 15 से 18 साल तक के बच्चों को कामगार रखा तो जा सकता है लेकिन उसके लिए उनके पास चिकित्सक द्वारा पूरी तरह से स्वस्थ होने का प्रमानपत्र होना ज़रूरी है इन तमाम व्यवस्थाओं के बावजूत एक सवाल हमेशा जहन में रहता है और वो ये कि बच्चों के लिए घोशित बेशुमार योजनाए और घोशनाए व्यवार में लागू हो भी पारे हैं या नहीं सवाल यह भी है कि ये योजनाए कब रंगला पाएंगी? कब हम बाल श्रम में सिसकते बच्चों को बचा पाएंगे? क्या कभी हम उनका दामन भी खुशियों से भर पाएंगे या नहीं? ये कुछ ऐसे सवाल हैं जिन पर गहन चिंतन करने के साथ ही इनके व्यवारिक जवाब भी हमें जल्द खोजने होंगे असमिता के लिए प्रियंबरा लोग सभाते वी तो ये तो दिया हमारी खास रपोर्ट जो आप सबने देखी शेशांग जी मेरा पहला सवाल आप से है कि बारा जून को हर साल पूरी विश्व में बाल श्रम्वरोद दिवस करूप में भी मनाया जाता है आयलो के आक्रे और भारत के संदर्व में अगर हम इस स्थिति को आकना चाहें कैसे बताएंगे आयलो के आकड़ो का जहां तक संदर्व है आप लोग ने आपने खुद बताया करीब करीब 22 करोड बच्चों की बात आप कर रही हैं भारत में करीब 6 करोड ऐसे बच्चे हैं जो चाइड लेवर की अब श्रेणी में आते हैं मैं आपको बता दूं कि चाइड लेवर की श् प्रॉसेस में लगे हुए हैं ऐसी इंडेस्ट्री और ऐसे प्रॉसेस में लगे हुए हैं जिन में उनका काम करना कानून मना हैं लेकिन इसके सिवाए और भी बहुत सारी प्रॉसेस हैं और भी बहुत सारी चीज़े हैं जहां ये बच्चे लगे हैं काम कर रहे हैं जहां व लेकिन एक और कानून है जिसे जुवनाई जस्टिस, केर और प्रोटेक्शन अफ चिल्रेंट काते हैं, जिसमें 18 साल से कम उम्र तक के बच्चे जो काम कर रहे हैं, वो वरकिंग चाइड काला आते हैं, और वो चाइड इन नीड अफ केर और प्रोटेक्शन के कैटेगरी में आते हैं, और उनको भी हमारे संरक्षन की जरूत है, हम बले जुकि वो प्रोहिबिटिव इंडे स्ट्रीज में नहीं है, तो हम यह कहते हैं कि वो चाइड लेवर नहीं है, बट आक्च्छली वो चाइड लेवर हैं, वो काम कर रहे हैं, वो ऐसा काम कर रहे हैं, जो कानूनी तोर पे वो कर सकते हैं लेकिन वो भी चाइड लेवर हैं और अगर उनकी संख्या को जोड़ ली जाए तो यह संख्या बहुत बड़ी संख्या है एक बहुत बड़ी संख्या जो आपको तकलीफ देती है केलाज जी आए साथ केलाज जी रिपोर्ट्स के मताबे हम बात करें बाल श्रमेकों की संख्या सबसे ज्यादा है कौन सी परिस्तितिया खास आपकी निजर में जो कि आप तो बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं स्तितिया कहां सबसे ज्यादा आपको गंभीर देखती है देखिए भारत में करीब दो तिहाई बाल मजदूर खेत खलियानों में काम करते हैं बाकी अनौगनाइस सेक्टर में या जिसे हम अनौपचारिक अर्थविवस्ता कहते हैं उसमें काम करते हैं पत्थर की खदानों में, इट के भटों में, कांच के कार खानों में, हर जगे बच्चे काम करते हैं, उत्तर और दक्षिन पूरा पस्ट्रिम सब जगे, ये सरकारी रिपोर्ट हैं जिसमें उत्तर और दक्षिन भारत में जहां आबादी ज़्यादा है, वहां बच्चों की सं दूरी कर रहे हैं और बाल ब्यापार के शिकार हैं मैं आपको बताओं कि अभी भी मेरे रॉंग्टे खड़े हो रहे हैं मैं अब से एक घंटे पहले उन प्लास्टिक के कारखानों के अंदर था जहां से हमने 34 बच्चों को मुक्त कराया जहां पर आप खड़े नहीं हो सकते प्माच मिनिट आप जलने लगेंगे इतनी गर्मी में भी भटियां धदक रही थी जहां प्लास्टिक पिखलाया जाता है और चपले बनाई जा रही थी और छोटे-छोटे मासूम बच्चे एकदम काले हो रहे हैं उनके शरीर उस धुएं के बज़े से वो सब बिहार के ब जादा टीवी ग्रस्त इलाका है सबसे ज़्यादा लोग में टीवी के शिकार हैं तमाम अध्योनों से हमने मानवधिकार आयोग रास्ट्री मानवधिकार आयोग के साथ मिलकर एक धिन किया आज से 15 साल पहले और पता लगा कि अधिकांस बच्चे जो बच्पन में कांच की चूनिया बना रहे हैं बल बना रहे हैं दोस्रों को रोशनी देने के लिए वो चौता सो पंदरा सो सोला सो डिग्री सेल्सियस पर काम करके अपने शिरीर को खतम कर रहे हैं और कोई बज़े नहीं है कि वो टीवी से बच सकें वो सब टीवी के शिकार हैं इसी तरह गलीचा दुनिया भर में खुबस्वरत गलीता जा रहा है लेकिन उत्तर प्रदेश में गलीचा उद्धियोग में जो बच्चे धूल गलीचे की उन की धूल जा रहे हैं उन्हें सिटी कोसिस बीमारी हो रही है और दूसरी बीमारिया हो रही हैं दक्ष्ण भारत के आप बात कर रहे ह तो सारी देश और दुनिया के कई देशों में हमारे यहां से आतिशवाजी एक्सपोर्ट भी होती है जो आतिशवाजी बच्चे बना रहे हैं हम अपनी दिवालिया मना रहे हैं हम अपना घर जला रहे हैं चूला जला रहे हैं जिस दिया सलाई से माचिस से वो बच्चे बना रहे हैं बहुत सारी बड़ी संख्याना और लगातार उनके स्वास उनके जीवन उनके बच्च्पन को खत्रा है खत्रा है अफ़ताफ जीवन आपकी संसा भी काफी काम करें कौन से क्षेतर आपकी निजर में बहुत ज़्यादा धान दोने रोके हैं जहां पर इस तरह का काम हो रहा है यही बात जो कैलास जी को आगे जोड़ना मैं चाहता हूँ इन्होंने फैक्टरी की बात की और खेत खरियान की बात की फैक्टरी में जो बच्चे काम कर रहे हैं वो हमारी नजर में हैं और बहुत हद तक इस पे चर्चा कम से कम हुई है जो हम लोग अभी एक और एरिया ज हो चाइल रैट्स और गिनाइजिशन हो बहुत कम इस पे धियान दी हैं चर्चा किये हैं इस बात को है अब ये पिछले कुछ सालों से इस पे गलोवल मार्स से इफ दे चिल्डन और इस तरीके की बहुत सारी जो सरस्थाएं हैं आयलो हैं ये सारी चीजें जो हैं ये सामने हुए काम करते हैं और कहीं भी ये इस चीज़ की बहुत जो एक चर्चा होनी चाहिए वो चर्चा ने हूँ इसी तरीके से अभी से दे चलने ने एक बहुत इंटेंसिव प्रोग्राम हम लोग शुरू किया हैं तीन राज्यों में खास्त और से चाइल लेवरीन को लेकर जो बच्चे मजदूरी करते हैं खेत में उसको लेकर गुजरात महारास्टरा और राजस्थान में और लगभग चार हजार गाउन में हम लोगा भी ये काम शुरू किया हैं आगे भविस में पंजाब हर्याना और दूसरे राज्यों में भी अगरिकल्चर चाहिए खीतों में काम करते हैं बच्चे आपकी